वेलकम दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे पास आ गया एक नया प्रोडक्ट, ये है तो SolarLight बट ये दिखता है क्लोज सर्किट कैमरा जैसा, देख सकते हैं। एंड इसको भी अनबॉक्सिंग करके देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है।
सबसे पहले देखने को मिल जाता है ये हमारा SolarLight. ये देखने में क्लोज सर्किट कैमरा जैसा दिखता है बट है ये SolarLight. एंड इसके बाद ये रहा remote एंड अभी ये रहा यूज़र मैनुअल, नट और बोल्ट भी देखने को मिल जाएगा इसमें आपको। एंड इसके बाद दो प्लास्टिक के कंपोनेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ये बस वॉल में हैंग करने के लिए। एंड इसके बाद एक फॉल्स एंटेना जैसा दिखेगा आपको, ये बस ये लैम्प के ऊपर ऐसा फिट करना है, जो और थोड़ा रियल लुक देता है लैम्प को, कि ये जो लैम्प है थोड़ा मतलब, अ, सीसीटीवी का जो लुक है वो देता है क्लोज सर्किट कैमरे जैसा। अभी ऑन करूँगा, ऑन हो गया, off off on off. So mode one दबाएंगे, सो ये हाई इंटेंसिटी में है, एकदम हाई इंटेंसिटी में। मोड टू दबाएंगे अभी, मोड टू अभी लो है इंटेंसिटी, अभी हाई भी हो गया बिकॉज Motion Sensor है। अभी प्रेस करेंगे मोड थ्री को, इसमें लो इंटेंसिटी में लाइट जलता रहेगा एंड रेड कलर का इंडिकेटर देख सकते हैं। कोई भी सोचेगा कि घर में क्लोज सर्किट कैमरा लगा हुआ है। एंड साथ ही साथ देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑन ऑफ बटन भी दिया गया है, आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। सो दबाऊंगा ऑफ ऑन, एंड remote से भी वापस इसको ऑफ कर सकते
दोस्तों असेंबलिंग जो है वो कुछ भी नहीं है, बहुत ही इजी है। बस दो स्क्रू को टाइट करना है एंड उसके बाद दीवार में दो स्क्रू से फिट कर देना है और कुछ नहीं है। चलिए दोस्तों इस सोलर लैंप को टेस्ट करके देख लेते हैं ये नाइट पे कैसे काम करता है।
So this is our remote and यहाँ पे अभी लाइट है, लाइट अभी बंद है। सो अभी मैं ऑन दबाऊंगा, सो ऑन हो गया, देख सकते हैं। थोड़ा सा फोकस कर लूँगा मैं। सो ये अभी ऑन है, ये mode one, mode two, so हल्का रहेगा एंड जलेगा। And this is mode three, so mode two देख सकते हैं सामने गया, थोड़ा सा हिला मैं, बस ये चालू हो गया। एंड मोड थ्री ऐसा हल्का रहेगा। सो, मुझे क्या करना है, मुझे ऐसा हल्का नहीं चाहिए, मुझे Motion Sensor वाला जो है वो चाहिए सिस्टम। थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए रेड कलर का जो लाइट है ना, ये एक्चुअल में जल रहा है। आ, सो किसी को भी लगेगा कि सीसीटीवी कैमरा है, बट ये सीसीटीवी कैमरा है नहीं, ये एक्चुअली में सोलर लैंप है। एंड हम लोग अभी इसको मोड टू में रखेंगे। देखिए हल्का है, थोड़ा सा मैं मूवमेंट किया, देखिए ये जल गया। सो, ये भी इंटेंसिटी हाई है एंड अभी थोड़ी देर में ये लो हो जाएगा। सो, चलिए दूर हट के देखते हैं लो होता है कि नहीं होता है। सो, चलिए मैं ये साइड में आ जाता हूँ एंड अभी देखते हैं इंटेंसिटी कम होता है कि ऐसे ही रहता है।
देखिए इंटेंसिटी लो हो गया।
दोस्तों अभी जो आप क्लिप देखा ये फ़र्स्ट डे का था एंड मोबाइल से शूट किया हुआ था। सो, मैं कोई भी चीज़ मतलब एक टेस्ट के बाद ही मैं रिव्यू नहीं देता हूँ। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट डे का क्लिप जो मैं इस कैमरा से शूट किया है।
तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं जो लाइट है वो डिम कंडीशन में ऑन है एंड बाहर ऑलमोस्ट पूरी तरीके से अंधेरा हो गया है, इवनिंग का टाइम है। सो अभी थोड़ा पास जाएंगे इसका और देखेंगे। देखिए जस्ट मोशन से कितना जल्दी, ये देखिए टोटल एरिया ब्राइट हो गया। अभी कैसा था एंड अभी कैसा है। एंड थोड़ा सा मैं कोशिश करूँगा कि आपको जूम करके दिखाने के लिए। जो रेड कलर का इंडिकेटर है वो भी देख सकते हैं, वो भी ऑन है। हाँ, लाइट का जो फेस है उस तरफ है, लेकिन इस साइड से भी जो डिटेक्शन है, मोशन डिटेक्शन, वो काम कर रहा है। सो देख सकते हैं कुछ देर पहले देखिए अभी पूरा अंधेरा छा गया, मैं थोड़ा सा दूर आया। सो मैं थोड़ा पीछे की ओर आया, ये भी टीम है, देखिए कुछ नहीं दिख रहा है आसपास। एंड मैं थोड़ा आगे जाऊंगा, देखिए मोशन डिटेक्शन से देख सकते हैं, मतलब पूरा एरिया ब्राइट हो गया है।
ये जो SolarLight है अभी डिम में जल रहा है एंड अभी दो घंटे हो चुके हैं। ओके, इसमें थोड़ा सामने ही गया था एंड इसका जो इंटेंसिटी है बढ़ गया। हाँ, इंटेंसिटी सबसे पहले जितना था उससे तो कम हो चुका है, बट दो घंटे हो गए अभी तक ये सही से काम कर रहा है।
ये लैंप पे कितना वाट का लाइट दिया गया है या फिर कितने वाट का सोलर पैनल इसके ऊपर लगा हुआ है, दोस्तों ई कॉमर्स साइट में वो सब मुझको दिख रहा है, बट बॉक्स के ऊपर कुछ नहीं ऐसा दिख रहा है। और ये जो यूज़र मैनुअल है इसमें भी डिटेल्स नहीं है, इसके लिए मैं कंफर्म करके आपको नहीं बता रहा हूँ। मैं नीचे इसका Best Buy लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ पे क्लिक करके आप डिटेल चेक कर सकते हैं, क्योंकि बॉक्स के ऊपर नहीं है इसके लिए मैं नहीं बता रहा हूँ। अभी बात करते हैं परफॉर्म कैसा करता है। तो ये जो remote है, मतलब ये एक बढ़िया फीचर दिया गया है, जो प्राइस रेंज में ये आता है उस प्राइस रेंज में एक remote के साथ में, मतलब मान लीजिए मुझे मोड चेंज करना है, वन टू थ्री कर सकता हूँ। और जो जब भी remote से आप इसको मतलब मोड चेंज करेंगे तो कोशिश करिए दो से तीन मीटर के डिस्टेंस पे आप रहे, मतलब उसके अंदर ही रहे, तो फिर remote से काम चल जाएगा। लेकिन ज़्यादा डिस्टेंस होगा तो शायद आपका ये remote काम नहीं कर सकता है। Remote मतलब क्या है, उसको सिग्नल नहीं मिल सकता, यही इशू है। दो तीन मीटर से डिस्टेंस में अगर आप जाएंगे तो ये इशू आप फेस कर सकते हैं। और एक चीज़ यूज़र मैनुअल में रिकमेंड किया गया है कि आप लाइट को दो से तीन मीटर ऊपर लगाओ, लेकिन मेरा जो लाइट है दोस्तों वो कम से कम मतलब पाँच मीटर ऊपर तो लगा होगा, लेकिन फिर भी आसानी से जो motion sensor है वो काम कर रहा है।
हाँ, अभी परफॉर्मेंस की बात में आता हूँ। मैं मैक्सिमम टाइम जो है मोड टू में रखता हूँ। मोड टू में क्या है कि आप मतलब नॉर्मली डिम जलेगा, कोई भी नीचे से गुजरा या आसपास से गया तो तुरंत जो लाइट है वो तुरंत मतलब फुल इंटेंसिटी में आ जाएगा। मतलब पहले पहले जब भी मतलब फुल चार्ज होने के बाद, फुल चार्ज तो मालूम नहीं बिकॉज मैं जहाँ पे इसको फिट किया है सनलाइट आता है वहाँ पे, मतलब आ, दिन के तो आधे टाइम से भी ज़्यादा सनलाइट रहता है उसके ऊपर, बट सनलाइट मतलब एकदम डायरेक्ट जैसा होना चाहिए। मान लीजिए सन इस साइड से आ रहा है एंड मेरा जो लाइट है एक्चुअली इस साइड में होना चाहिए, लेकिन जो घर का फेसिंग है वो बाहर की तरफ है बोल के मेरा ऐसा रहता है, तो एकदम डायरेक्ट सनलाइट तो नहीं आता है। सो मैं ये ख्याल किया है कि जब भी मतलब मैं इसको ऑन करता हूँ, पहले एक घंटे तक हायर इंटेंसिटी की बात ही नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, मोड टू की बात कर रहा हूँ, जिसमें मतलब कोई आता है जाता है तो फिर लाइट जो है वो हेवी हो जाता है, बाकी टाइम डिम रहता है। सो पहले एक घंटे तक या फिर मान लो एक घंटे से थोड़ा ज़्यादा, तब तक लाइट जो है वो मतलब जो हायर इंटेंसिटी में ऑन होता है दैट वो that is sufficient, very sufficient. And पहले पहले जब भी जब भी शाम होता है इसको ऑन करता हूँ लाइट को, तो बहुत तगड़ा लाइट देता है, बहुत तगड़ा, मतलब आप नियर अबाउट मान सकते हैं फोर्टीन वाट जैसा लाइट तो मतलब स्टार्टिंग में ऐसा लगता है, बिकॉज नाइन वाट का बल्ब जस्ट बाजू में लगा रहता है, मतलब उसका लाइट को भी ये आ, मतलब ये कर देता है। तो जो स्टार्ट है वो बहुत तगड़ा मिल जाता है, बट धीरे धीरे इंटेंसिटी कम होता रहता है। एंड आज तो ख्याल किया मैं मोड टू में ही चल रहा था, अराउंड चार से साढ़े चार घंटे हुए होंगे, लाइट जो है एकदम डिम हो गया, एकदम डिम, साढ़े चार घंटे एग्जैक्ट साढ़े चार घंटे मान के चलो, तो तब तक लाइट एकदम डिम हो गया था। सो ये मोड टू में देखने को मिलता है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप मोड वन में जाएंगे तो बहुत ही कम टाइम देने वाला है। अगर मतलब वो हायर इंटेंसिटी में ऐसा जलता रहेगा तो बहुत जल्दी जो चार्ज है ड्रेन हो जाएगा। हाँ, जो एरिया हर टाइम सनी रहता है उसमें शायद आपको ज़्यादा टाइम ये दिखने को चलने को मिल जाए, बट एक्चुअल में ये घर के सामने लगा रहता है ना, एंड नीचे जो रेड कलर का जो इंडिकेटर है वो बार बार ऐसा ब्लिंक करते रहता है, तो लोगों को लगता है कि घर में, इस घर में आ, मतलब क्लोज सर्किट कैमरा लगा है। एंड ये देखने में भी क्लोज सर्किट कैमरा जैसा ही है। अभी बात करते हैं मैं इस लैम्प से सेटिस्फाई हूँ या नहीं। दोस्तों इसका जो पर्पस है, मुझे जो चाहिए था मोशन सेंसर वाला, वो परफेक्टली काम करता है, लैम्प परफेक्टली काम करता है। आप दो से तीन मीटर डिस्टेंस में remote लेके one two three mode change कर सकते हो। इवन रात में भी जब भी साढ़े चार घंटे कंप्लीट हो गए थे तो मैं इसको ऑफ करके आया हूँ यहाँ से, मतलब नहीं तो ऐसा है कि मुझे चढ़ना पड़ेगा ऊपर में, ऊपर भी एक स्विच दिया गया है उसको ऑन ऑफ करने के लिए, वहाँ से भी आप मोड चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे वो सब मतलब करना नहीं पड़ेगा बिकॉज हाथ में remote है। एंड अगर पहला दिन ऐसा था कि वो चलते चलते क्या हुआ था, चलते चलते मतलब इंटेंसिटी इतना कम हो गया, ऑटोमेटिक बंद हो गया। उसके बाद मैं ऑन ऑफ दबा रहा था, कुछ नहीं हो रहा था। फिर आज शाम जब ही हुआ, बिकॉज वो लास्ट मोड में जो था मतलब ऑन एंड मोड टू में था, सो आज भी वो ऑटोमेटिक जब भी शाम हुआ तो मोड टू में ऑन हो गया। बट आज रात को मैं इसको ऑफ करके आया हूँ, सो कल इवनिंग होने के बाद भी ये ऑफ ही रहेगा, जब तक मैं इसको ऑन नहीं करूँगा तो ऑन नहीं होगा। इसमें जो फंक्शन दिया गया है वो तो बढ़िया है, बट अगर रन टाइम की बात करूँ तो फिर मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ। शायद मेरे इधर उतना आ, मतलब सन का जो इंटेंसिटी है वो भी कम रहता है और डायरेक्टली सनलाइट पड़ता भी नहीं। डायरेक्ट सनलाइट मतलब मैं ये बोलना चाहता हूँ कि दिन में एक टाइम कम से कम 90 डिग्री एंगल में सनलाइट इसके ऊपर गिरे, बट वो ये जो पोजीशन में लगा है पॉसिबल नहीं है। सो सनलाइट तो आता है बट इतना नहीं, शायद वो रीज़न हो सकता है। आ, लेकिन इसका जो फंक्शन है that is really nice, but run time से मैं इम्प्रेस नहीं हूँ। दोस्तों function wise and look wise it's a nice product. अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इसका Best buy लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।